जय हिंद। सभी आर्मी रैली भर्ती की तैयारी करने वाले बच्चों का बिल्कुल मैं कहता हूं आप मेरे आर्मी के लाल हैं और जल्दी आपके सामने बड़ी खुशखबरी होगी परमानेंसी को लेकर के। पर इन सब के बीच जिन बच्चों ने एग्जाम दिया हुआ है उनके जहन में एक बड़ा प्रश्न है, सर रिजल्ट लगातार सुबह से शाम तक वीडियोस चैनल्स पे आती रहती हैं और आप देखते भी हैं, इसीलिए आती है क्योंकि आप बहुत देखते हैं, बट एग्जैक्टली आपका टाइम वेस्ट करते हैं। पंद्रह मई के अनाउंसमेंट सब अपना अपना रिजल्ट का एनालिसिस दिए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो एग्जैक्टली पंद्रह मई बीत गया और रिजल्ट तो नहीं ही आया। अब फिर से प्रश्न खड़ा होता है कि आखिर रिजल्ट कब आएगा। रिजल्ट देखने पे थोड़ा कम दिमाग लगाएं, कब आएगा इस पर भी कम दिमाग लगाएं। आप Major Kalshi Classes चैनल से जुड़े हैं तो जो भी अपडेट आएगी ऑथेंटिक अप टू the mark और सबसे सही आएगी, तो आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं आपसे ऑफिशियली अपडेट की बात करूं तो किसी भी आरओ की तरफ से रिजल्ट को लेकर के कोई अपडेट नहीं आई है। जितने भी वीडियोज़ आप रिजल्ट को लेकर देख रहे हैं सबका अपना पर्सनल ओपिनियन होता है, सब तुक्काबाजी चलती रहती है। बट सेना मुख्यालय की ओर से लेटेस्ट अपडेट के अनुसार सभी एरो सेंटर की तरफ से जिला मुख्यालय को एक लेटर बिल्कुल लिखा जा चुका है, भेजा जा चुका है और उन्हें रैली कंडक्ट कराने की जानकारी दी जा चुकी है कि उन्हें रैली कंडक्ट कराना है, क्योंकि बड़ी प्रोसीडिंग होती है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से पूरा प्रोसीडिंग तैयार करना पड़ता है, इतने बच्चे को शहर में आगमन होता है उस रैली सेंटर पे, तो बड़ी जिम्मेदारियां होती है। तो वो एग्जैक्टली जो है आ, सभी ए आर ओ सेंटर्स को इस चीज़ को लेकर के इंटीमेट कर दिया गया है। अब उसके साथ साथ उपयुक्त डेट्स भी मांगी गई हैं कि आखिर रैली भर्ती कंडक्ट करने की एग्जैक्ट डेट क्या होगी। कई एरो सेंटर से अपडेट भी आ रही है कि फिजिकल जो है वो इस समय अंतिम चरण में बिल्कुल है, क्योंकि उन्हें सेकंड वीक ऑफ जून से शुरू करना है, तो ये बड़ा ही अहम टाइम है। लाजमी सी बात है, रिजल्ट आने के तुरंत बाद आपको फिजिकल की डेट्स दे दी जाएंगी, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम गैप आपके पास नहीं है। थोड़ा इस बात पे मैं क्यों जोर दे रहा हूँ इस बात को भी समझिए, मैं साइकिल भी समझाऊंगा। That mean result आने के तुरंत बाद ही आपके शेड्यूल फेज टू के आएंगे और आपको पता है कि इस बार आपके फिजिकल फिटनेस टेस्ट के साथ साथ आपको साइकोमेट्रिक टेस्ट और मेडिकल प्रक्रिया से भी गुजरना है। तो अगर वाकई में सफलता आपके जहन में है और आप चाहते हैं कि श्योर शॉट सफल हो जाएं, तो इस बार आपके पीएफटी के साथ साथ साइकोमेट्रिक टेस्ट भी बहुत बड़ा रोल अदा करेगा, क्योंकि उसको क्वालिफाई करने के बाद ही आप मेडिकल प्रक्रिया को फेस कर पाने के लिए जो है एलिजिबल हो पाएंगे। तो बिल्कुल MKC ने पूरे देश के Indian Army की जितनी भी तैयारी करने वाले बच्चे हैं सबको बड़ा खुल के हमने कह दिया है कि श्योर शॉट सिलेक्शन साइकोमेट्रिक में, और हम उसकी पूरी प्लान और प्रोसीजर हमारे पास बिल्कुल आ चुका है, किस लेवल पे आपको तैयार करना है, किस सेगमेंट में करना है, हमने सारी डिटेलिंग कर ली है। तो बिना डिले किए ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही पैरामीटर में आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और इस सेगमेंट को बहुत बेहतर कर सकते हैं। अब थोड़ी सी साइकिल को भी समझ लेते हैं जिससे रिजल्ट्स अपडेट को लेके भी क्लैरिटी आ जाए। और कॉल कर लो nine six nine six double three double zero double three पर। ये जो साइकोमेट्रिक और फेज टू प्रक्रिया का टेस्टिंग है इसका जानकारी लेके तैयारी शुरू करिए। ऑफलाइन भी ज़बरदस्त, ऑनलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पे हमने दे दिया है। अब 2023 के शेड्यूल समझा देता हूँ, तो अभी देखो रिजल्ट तुमको एकदम क्लियर हो जाएगा। मुझे याद है कि सोलह दो दो हज़ार तेईस को जो है ये फॉर्म ओपनिंग कर दी गई और बीस तीन दो हज़ार तेईस तक फॉर्म आपने फिल किया।
एग्जाम सत्रह चार से शेड्यूल किया गया था, रिजल्ट बीस पाँच को आ गया, ठीक है ना। उसके बाद फिजिकल डेट मुझे याद है कि तेरह जून 2023 को शुरू हो गई, तो पहले चरण की बात कर रहा हूँ मैं। अब इसको पूरा साइकिल मैच कर लो जो अभी 2024 का एग्जाम आपने दिया है, तो लाजमी सी बात है कि अप्लीकेशन इस बार थोड़ा पहले शुरू हुआ, तेरह फरवरी से ही शुरू कर दिया गया, बाईस मार्च तक भरने का मौका दिया गया, थोड़ा ज़्यादा समय दिया गया। बाईस अप्रैल को आपकी एग्जाम प्रक्रिया शुरू कर दी गई। अब रिजल्ट की बात है तो 22 से लेकर 25 मई के बीच कभी भी आपका रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा। अब कहीं जाके किसी तरह की कोई फालतू वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं है, ये क्लियर डेट बता रहा हूँ। अगर इतना भरोसा और प्यार करते हैं आप तो जो बात बोला करो उसको समझा करो ध्यान से। और फिजिकल डेट जो शेड्यूल है मैंने आपको बता ही दिया कि सेकंड वीक ऑफ जून से है, तो एग्जैक्टली यही कैलेंडर है जो इस तरह से रिजल्ट आएगा और इस डेट से आपका फिजिकल होगा। पंद्रह बीस दिन भी ईमानदारी से आप हमें दे दीजिएगा तो जो पूरा साइकोमेट्रिक टेस्ट, फिजिकल और मेडिकल का प्रोसीजर है वो हम पूरा ढंग कर लेंगे। और जैसे मैंने कहा कि फिजिकल के साथ साथ मेडिकल भी बहुत अहम रोल अदा करता है और मेडिकल में बहुत बच्चे बाहर हो जाते हैं बिना रीजंस के, इतनी मेहनत के बाद रिटर्न निकाला, तैयारी करके फिजिकल निकाला, साइकोमेट्रिक क्वालिफाई किया, मेडिकल से आउट हो गए। नहीं, बिल्कुल अब Major Kalshi health care centre है, किसी को भी मेडिकल आउट होने नहीं देंगे। प्री मेडिकल की बेहतरीन व्यवस्था है जो आपको कभी भी री मेडिकल और मेडिकल आउट नहीं होने देंगे। और साइकोमेट्रिक टेस्ट का भी कमिटमेंट हमने दे दिया, तो बिल्कुल ज़बरदस्त हमने बैचेस शुरू कर ली हैं इस समय, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों, फिजिकल की भी, साइकोमेट्रिक टेस्ट की भी और मेडिकल गाइडेंस के भी। तो हर प्लेटफॉर्म से जुड़ने के लिए ऑनलाइन ऑफलाइन आप इन बैचेस में कॉल कर सकते हैं nine six nine six double three double zero double three पर, और MKC के साथ जुड़कर इस बार Indian Army को ज्वाइन करने का अपना सपना पूरा कर सकते हैं। और मैंने कहा कि जल्दी आप परमानेंट होने की भी अनाउंसमेंट पा जाएंगे, तो फिर डिले नहीं करना है बेटा, मेहनत करके तय करना और लोगों को दिखाना है कि आपने जो सोचा वो चीज़ पा के दिखाया। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत। बाकी कोई क्वारीज हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करें। जय हिंद।